आज हम आपको बताने वाले हैं कि कोई भी डिलीट मैसेज आप कैसे पढ़ सकते हैं। तो ये आपको पूरी ट्रिक लाइव दिखाऊंगा, क्या करना है, कैसे करना है। तो ये पहले वाले से हमने कुछ चैट कर रखा है और चैट करते करते देखिए दूसरे वाले पे पूरा लाइव दिख रहा है कि हमने चैट कर, जो जो इसमें लिखता हूँ वही वही इसमें आता है। अब इसको सेलेक्ट करके डिलीट करते हैं, ठीक है। अब इस डिलीट मैसेज को हम कैसे पढ़ेंगे विदाउट एप्लीकेशन, एक ही एप्लीकेशन यूज करना है, जो कि देखिए यहाँ पे मैसेज डिलीट किया तो यहाँ पे डिलीट हो गया, पर यहाँ डिलीट नहीं हुआ है, ठीक है। तो आप ये आसानी से पढ़ सकते हैं। ये आपको मैं तरीका बताता जाऊँगा कि आपको करना क्या है, क्या सेटिंग करनी है, बस ऐसे ही देखिए और थोड़ी चैट करते हैं। तो यहाँ पे ऐसी सुविधाएं मैं आपको बताऊंगा जिसमें आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं। लास्ट तक वीडियो देखते रहें और चैनल को सब्सक्राइब कर ले, वीडियो को लाइक कर दें और कमेंट में बताएं कि आपकी कोई समस्या सॉल्व हुई कि नहीं हुई। तो ये देखिए यहाँ पे फिर मैसेज मैं डिलीट करता हूँ, डिलीट फॉर एवरीवन, तो यहाँ से डिलीट हो गया, लेकिन यहाँ फिर भी डिलीट नहीं हुआ है, ठीक। तो इस तरह से आप Deleted मैसेज को पढ़ सकते हैं। और आ, करना क्या है ये आपको मैं पूरी प्रोसेस बताऊंगा। अब चलिए देख लेते हैं कि अभी तक तो मैसेज हमने देखा कि मैसेज डिलीट किया, मैसेज डिलीट नहीं हुआ। अब हम एक फ़ोटो लेते हैं, ठीक है। जब हम फ़ोटो लेंगे तो क्या फ़ोटो भी डिलीट होता है या नहीं होता है। और डिलीट करने के बाद यहाँ से तो हमने डिलीट फॉर एवरीवन कर दिया, लेकिन वहाँ पे डिलीट होगा कि नहीं होगा ये चीज़ देख लेते हैं। तो चलिए सबसे पहले ये हमने भेज दिया एक फ़ोटो, अब इसको सिलेक्ट करते हैं। सिलेक्ट करने के बाद हम इसको डिलीट डिलीट फॉर एवरीवन करेंगे, ठीक है, ठीक। अब ये डिलीट हो गया यहाँ से, लेकिन यहाँ अभी भी डिलीट नहीं हुआ है। तो ये आपको मैं बताऊंगा। अब ये देखते हैं कि पहली वाली मोबाइल से चैट किया और दूसरे से डिलीट किए तो नहीं हुआ। अब देखते हैं दूसरे वाले से चैट करते हैं पहले वाले पे, ठीक है, कुछ चैट कर लेते हैं। तो क्या पहले दूसरे वाले से डिलीट करेंगे तो पहले वाले पे होगा कि नहीं होगा, ठीक है। तो चलिए देख लेते हैं। अब ये हमने कुछ चैट कर दिया, अब इसको हमने डिलीट कर, सेलेक्ट करके डिलीट करते हैं, ठीक है। ये सेलेक्ट हुआ और सॉरी फिर सेलेक्ट करते हैं, ये सेलेक्ट किया। अब इसके बाद हम इसको डिलीट फॉर एवरीवन करते हैं। ये डिलीट फॉर एवरीवन होते ही दूसरे दोनों मोबाइल से डिलीट हो गया, लेकिन पहली वाली मोबाइल से जब करते थे तो दूसरे वाले पे नहीं होता था। तो क्या सेटिंग है, कैसे है, अब ये हम आपको पूरी बात बताएंगे, ठीक है दोस्तों। तो चलिए देख लेते हैं, तब तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। ये आ गया। अब हम आपको बताएंगे कि करना क्या है। तो सबसे पहले आपको ये करना है कि ये जो आपने मोबाइल पे WhatsApp आपने इंस्टॉल कर रखा है, उस WhatsApp को आप अनइंस्टॉल कर दीजिए, ठीक है। चैट सेक्शन पे जाना है, चैट सेक्शन, चैट बैकअप ले लीजिए, जो भी है, मतलब बैकअप इसलिए ले लीजिए ताकि आपका जो चैट है वो जाए ना कहीं। और बैकअप लेने के बाद आप इस WhatsApp को अनइंस्टॉल कर दीजिए और एफएम WhatsApp, जो कि आपको डिस्क्रिप्शन में भी लिंक मिल जाएगा, गूगल से आप डाउनलोड कर सकते हैं एफएम WhatsApp, ठीक, आप उसको इंस्टॉल कर लीजिए, ठीक। और उसको इंस्टॉल करने के बाद आपको हम एक सेटिंग बताएंगे, उस सेटिंग के थ्रू आपको करना क्या है, कैसे करना है, ये आप सेटिंग में जाइए, थ्री डॉट्स पे जाइए, F M WhatsApp three dots, तो वहाँ से जाइए प्राइवेसी पे, प्राइवेसी के नीचे आ जाइए आप दो ऑप्शन मिलेंगे, ऑटो डिलीट स्टेटस और ऑटो डिलीट मैसेजेस। ये दोनों जो होते हैं चेक कर दीजिए, पहले अनचेक रहेंगे वहाँ पे, आप इन दोनों को चेक कर दीजिए, यानी सही का चिन्ह लगा दीजिए और सेटिंग आप तब्दील कर दिए आप, ठीक। अब आप आ जाइए बाहर। अब आप इसके बाद देखिए, जो भी आप चैट करेंगे किसी से भी, वो अगर डिलीट भी कर देता है तो आपके मोबाइल में डिलीट नहीं होगा, ना डिलीट ना स्टेटस ना मैसेज। तो इस तरह की वीडियो देखने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए वीडियो को और कमेंट में बताइए कैसा।